मकैया ना हो, लहरिया ना हो, अ, रेलगड़िया ना हो, आरा जिला उखाड़ देला किला ना हो, कमर हिलेला हो नहीं, मच्छरदानी मतलब ऐसे बहुत सारे गाने हैं। और मैं बढ़ल जवानी बस सुनला एही समैया में राजा जी, महजा मारे हमरा संगे चला मकैया में राजा जी।
नमस्कार, गंगा न्यूज में स्वागत है। एक बार फिर से जुड़ी है वो इंदु सोनाली। इनके गाने का क्या कहना, इनके आवाज की क्या कहना, आवाज में तो एकदम से जादू है। गाना एक से एक सुपर ब्लास्ट पिक्चर से लेके आ, ऐसे भी कितने गाने इनके हिट अ, बजे हैं। इनसे बात करेंगे, इनके जीवन के बारे में भी बात करेंगे, कैसे इन्होंने शुरुआत किया है। सबसे पहले स्वागत है गंगा न्यूज में।
गंगा न्यूज़ के सभी दर्शकों को, लिसनर्स एंड व्यूअर्स को नमस्कार, प्रणाम इंदु सोनाली के।
अच्छा, मैं चाहूंगा कि सबसे पहले अपना गाना से, गाने के बाद ही बात करेंगे।
बिल्कुल अ, जिस तरह से सभी दर्शक, सभी जितने भी हमारे श्रोतागण हैं, इतने प्यारे श्रोतागण, जो सुरीले हैं, जो गाने को सुनते आ रहे हैं, क्योंकि मेरे गाने होते हैं सुनने के लिए भी होता है और कुछ झूमने वाले भी गाने होते हैं और फ़िल्मों के माध्यम से सभी ने मुझे एक पहचान दी है, एक अलग पहचान दी है। लेकिन बाद में <clears throat> धीरे-धीरे जब मैं अ, लोगों तक पहुँचने लगी कि यही इंदु सोनाली है, तो सबकी इच्छा होने लगी कि आप एल्बम भी गाइए, तो मैंने एल्बम भी गाना शुरू कर दिया है। तो मैं बारी-बारी से क्योंकि फ़िल्मों के गाने तो सभी सुनते ही आ रहे हैं, मैं सुनाऊँगी ही, लेकिन अभी बहुत प्यारा-सा जो मैंने अ, एल्बम के माध्यम से भी मुझे लगता है अभी के दौर में ना, वो गाना दर्शकों तक तक नहीं पहुँच पा रहा है, भई एक ही टेम्पो टक, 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 टक। तो मैं उस भीड़ से हमेशा अलग आई हूँ और मैंने एल्बम के माध्यम से जो मेरा चैनल है इंदु सोनाली entertainment, मैं अपने दिल का भड़ास निकालती रहती हूँ गा-गा के, जो मुझ में थोड़ी बहुत क्वालिटी ऊपर वाले ने दिया है, उसको मैं अ, निखारने की कोशिश करती रहती हूँ। तो बहुत प्यारा सा मैंने गीत रोमांटिक सॉन्ग मैंने गाया है, तो मैं सुनाना चाहूँगी। रात तनी का सारी गुजर जाए दा, धीरे धीरे प्रीतिया उमड़ जाए दा, धीरे धीरे प्रीतिया उमड़ जाए दा, रात तनी का सारी गुजर जाए दा, चाँद के तू जमी पे उतर जाए दा।
बहुत सुंदर गाने, इनके आवाज के क्या कहना, ए, मकैया में, अ, मच्छरदानी और कितने गाने हमको तो याद नहीं, अभी न्यू न्यूज कर रहा हूँ तो याद नहीं पड़ रहा। बहुत सारे गाने हिट पे हिट, कोई अपना हिट जो पिक्चर में बजा है वो थोड़ा सा गा।
आय हाय! ये मेरे लिए भी सौभाग्य है और गंगा न्यूज़ के माध्यम से बताते हुए बेहद खुशी हो रही है कि मैं इस बात को हमेशा एक अ, खुशनसीबी समझती हूँ कि कई सारे सिंगर्स एल्बम गाएँ चाहे फ़िल्म में गाएँ। फ़िल्म में गाना तो बहुत कम ही देखा गया है और प्लेबैक सिंगर का जो खिताब है वो सबको नहीं मिल पाता और ईश्वर की कृपा, बड़ों का आशीर्वाद, हमारे दर्शकों का प्यार, जो मुझे स्पेशल बनाया। तो उसमें मैंने देखा कि जो भी हमारे दर्शक हैं, सारे गाने हर मूड के वो सुनते हैं, तो मैं बिल्कुल सुनाना चाहूँगी। जैसे कि <clears throat> स्टार्टिंग में मैंने गाया उदित जी के साथ गाया, लेकिन गाना पहले हिट हुआ लहरिया लुटाए राजा। <laughs> बिल्कुल, तो इंदु सोनाली प्लेबैक सिंगर सभी जान जाते हैं, डिस्क्रिप्शन में तो ज़रूर देखते हैं कि भाई किसने गाया है।
उसी से शुरुआत कर दे। जी। जी।
तो ये उपाधि हमारे दर्शकों ने मुझे दिया है। तो चलिए। हम्म, हम्म, रई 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 रे लूटाए राजा, लूटाए राजा, मुहवा पर डाली के चदरिया लहरिया लुटाए राजा।
एगो मकैया वाला हो जाए।
हाँ बिल्कुल। चढ़ल जवानी बस सुनला एही समैया में राजा जी, चढ़ल जवानी बस सुनला एही समैया में राजा जी, महजा मारे हमरा संगे चला मकैया में राजा जी।
बहुत ये गाना चला था, मैं देखा था, मैं उस टाइम भी सुन रहा सुन रहा था, बहुत ये ब्लास्ट एकदम सॉन्ग था।
और आज तक मैं भी कहीं भी रहूं, मुंबई रहूं चाहे पटना रहूं चाहे कहीं भी, तो मैं जैसे रास्ते से गुजर रही हूँ या घर के पास, मुंबई में भी आसपास जो भोजपुरियन लोग रहते हैं सभी, जब कोई भी पार्टी फंक्शन नहीं है जहाँ ये मकैया ना हो, लहरिया ना हो, रेलगड़िया ना हो, आरा जीरा उखाड़ दिला किला ना हो, कमर हिलेला हो नहीं, मच्छरदानी, मतलब ऐसे बहुत सारे गाने हैं। और मैं जैसे कह-, मतलब कहना चाहूँगी कि बहुत ऐसे कम सिंगर होते हैं जो इतने, अ, तादाद में गाने हिट होते हैं, और ये सारा दर्शकों का प्यार है।
अच्छा अ, जितने गाने आप गाए हैं तो आपके दिल के करीब आपको कौन-सा गाना आप ही का अच्छा लगा?
नहीं, मैं बताना चाहूँगी कि मेरे दिल के सारे गाने हैं, क्योंकि, अ, जो ईमानदारी है म्यूज़िक में, म्यूज़िक में ईमानदारी चलती है और मेहनत चलती है, टैलेंट चलता है और कुछ नहीं चलता, चालाकी नहीं चलती, चालाकी बहुत कम ही दिन, दिन तक चलती है।
लेकिन ऐसा कोई होगा ना, सारे गाने तो हिट हैं, लेकिन आपको कौन सबसे अच्छा लगा?
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल आपने सही कहा कि सबसे अच्छा, अच्छे तो सब हैं मेरे लिए गाने और मैं दिल से गाती हूँ, लेकिन खुशी मेरी गुनी, अ, दोगुनी और बढ़ गई तब जब मैंने पहली बार निरहुआ रिक्शा वाला में उदित जी के साथ मैंने गाया।
जी।
वो मेरे लिए, हाँ, बिल्कुल सुनाना चाहूँगी।
कौन-सा?
और ये भी गाना, आ, जितनी लाइनें मैंने गाया है, जो रखा गया मेरी जितनी सारी लाइनें, वो ऑडियंस को, अ, ये गाने दिल तक चली गई ये गाने की लाइन। तो बिल्कुल। राम करे दिनवा ऐसन कब ना हमरो मिरिया सैया तोहे लग जाए, भले जग बैरी हो जाई ना होई तोहसे जुदाई, हाँ तोहरे हाथे मंगिया में सिंदूर भराई हो, हमरे बालम ए हमरे साजन, नैया तोहार दिल हमार ले गइल, के हमरे बालम नैया तोहार दिल हमार ले गइल।
गजब ये गाना गाती है ना, गाना अ, गाती है तो दिल को छू जाने वाला ये सब गाने और सारे गाने सब सुपर ब्लास्ट हुआ है। अच्छा ये बताइए कि आप कब से शुरुआत की है, गायकी का कैसे शौक जगा?
मैं 2003 से मेरी शुरुआत हुई, मतलब 2002 में तो मैंने अ, 2001 या 2002 से मैंने मंच की शुरुआत करी। अचानक माता रानी के मंदिर में मैं ऐसे गई थी दर्शन करने के लिए, चैत रामनवमी का टाइम था, भागलपुर नाथनगर में एक बहुत ही सिद्ध मंदिर है, मनोकामना मंदिर, और वहीं पर अ, मैं ऐसे जागरण में गई थी जागरण देखने के लिए, और वहाँ दूर-दूर तक मुझे नहीं पता था कि मैं सिंगर बनूंगी। और सभी ने कहा कि एक दो भजन गा दो, क्योंकि मेरे भैया सिंगर हैं तो उनकी बहन राज इंदु सोनाली है, तो सबको लगा कि भाई ये अच्छा, ये भी अच्छा गाती है। मैं स्कूल में गाया करती थी, तो मैंने ऐसे, मैंने क्या गाया मुझे नहीं पता। उसके बाद मेरी मंच की शुरुआत हुई, मैं माता रानी का जागरण से ही मेरी शुरुआत हुई, क्योंकि जागरण में मैंने गई, मैं और दो भजन गाया मैंने माता रानी का। और उसके बाद वो भी अचानक एक संजोग था इतना अच्छा कि कहाँ से वो गाना मुझे याद आ गया और मैंने गाया, और सभी को अच्छा लगा कि तुमने बहुत अच्छा गाया। मैंने क्या गाया मुझे नहीं पता, उस समय तक मैं थी ही नहीं, मेरा सुध-बुध पता नहीं कहीं चला गया था। माता रानी को मतलब ये था कि इसको कुछ बनाना है, इसके लिए मैं बता नहीं सकती कि मैंने क्या गाया, कैसा गाया। लेकिन जब सारे जितने भी जागरण में हमारे भक्त सभी बैठे हुए थे मंदिर में, तो सभी बोलने लगे कि तुमने बहुत अच्छा गाया। उसके बाद फिर जो लोकल ग्रुप के थे सारे ऑर्गेनाइजर आके बोलने लगे कि उनको लगा कि ये प्रोफेशनल सिंगर है। मैंने बोला मैंने कभी गाया नहीं, स्कूल में गाया करती थी। तो फिर मेरी भी इच्छा अचानक जाग गई कि मेरी मम्मी लोग बोली नहीं तुम कभी गाती नहीं हो, मंच पर कैसे गाओगी? मैंने बोला मैं गाऊंगी। तो अचानक मेरा मन होने लगा कि मैं गाऊंगी, और गई और पहली बार गाया। रात भर 2-3 भजन गाती थी और सब कलाकार होते थे लोकल में। 9 दिन अगर रहे तो 9 दिन बिजी रहती थी, और 51 रुपया हाथ में मिला था पहली बार। हाँ, वो 51 रुपया मेरे लिए 51 करोड़ से भी ज़्यादा था।
अच्छा, तो ये बचपन से ही शौक था आप जैसे स्कूल में बोल रही हैं कि
बिल्कुल, मेरे घर में अ, समझिए मैं कहूँगी कि विरासत है, विरासत में मिली मुझे। मेरे पापा बहुत अच्छे बैंजो प्लेयर प्लस गाते भी थे, एक मतलब होता है ना विरासत वो। और मेरी मम्मी बहुत अच्छी लोक गायिका थी, लोकगीत गाती थी। घर में जैसे पहले माता रानी हुआ करती थी, किसी किसी को होता है ना माता रानी आ गई, चिकन पॉक्स हो गया, तो माता मेरी, मेरी माँ जाती थी और माँ देवी भजन गाती थी हाई पिच में।
गाती थी। सारे जितने भी लेडीज़ कोरस बाद में करती थी, वो लोग का वो नोट वहाँ तक नहीं जाता था। तो कहीं न कहीं माँ और मेरे पापा का ये जो है ना, दोनों का समावेश मेरे में आया विरासत। और गाने का शौक मुझे बचपन से, मैं भले बचपन में मैं बैंजो बजा बजाती थी, उसमें गाने का कुछ नहीं था। मेरे घर में ये था, सबको लगने लगा ये बैंजो बजाती है। कोई भी गाना सुनती थी तो मैं खुद बजाने लगती थी, मुझे किसी ने सिखाया नहीं था। उसके बाद धीरे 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 जब मैं स्कूल में पढ़ाई करने लगी तो शनिवार का दिन होता है ना, जैसे आज शनिवार है, तो शनिवार में एक संगीत का होता है ये सब्जेक्ट, तो मैं गाती थी। इंदु आज गाना सुनाओ, तो मैं <laughs> भजन वजन जो भी है मैं गाती थी। तो कहीं न कहीं मुझे सिंगर ही बनना तय लिखा था। तो बैंजो बजाना तो छूट गया, लेकिन सुर ले समझती हूँ <laughs> क्योंकि बैंजो बजाती थी। और उसके बाद फिर धीरे धीरे गाने में मेरे रुझान हो गए।
तो मतलब अभी शादी नहीं हुआ तब से गाना गाने लग गई आप।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल, वही तो मैंने बोला 2001 से।
तो ये तो ये नहीं कोई बोला कि नहीं अब शादी हो गया गाना नहीं गाना है, कोई पाबंदी चाहे कुछ?
नहीं नहीं, शादी के लिए ऐसा मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था। मैं मंच करते करते पटना आई, पटना में भी बहुत सारे पीजी सुपर साउंड, जो अभी सर पीजी सुपर साउंड बहुत पुराना स्टूडियो है, और वहाँ से मेरी शुरुआत हुई। मैं एल्बम में गाने लगी, शोज़ भी करती थी लोकल पटना में, और जो भी रिसेप्शन शो, अच्छे अच्छे शोज़ करती थी मैं। और उसी बीच पता चला कि पटना में छा गई मैं, एक नई लड़की आई है, क्या गा रही है। तो बहुत सारे जो एल्बम बनाते थे सब कोई मुझे एक दो गाना गवाते थे, लेकिन बनना कुछ और था। मंच तो मैं मैं मचती चली गई। और उसके बाद फिर उसी बीच में बहुत सारे हमारे जो फ़िल्म उद्योग से जुड़े थे, जैसे विनय बिहारी जी हैं, आनंद मोहन जी हैं, बहुत सारे हमारे गीतकार। आनंद मोहन जी का ज़्यादातर मैं उनका मतलब शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने, उनको एक एल्बम बनाना था टी सीरीज़ में, और उन्होंने बोला कि भाई एक नई लड़की है उसे ही गवाया जाए। तो मैं उनके साथ डुएट गाने के लिए उन्होंने कहा कि बहुत जल्द हो सकता है तुमको टी सीरीज़ मुंबई में तुमको बुलाना, हम लोग कॉल करेंगे। मैंने ठीक है भैया। तो बहुत खुशी हुई सुन करके। लेकिन ऐसा संजोग हुआ कि मैं पटना में थी और जब वो लोग ट्रेन पकड़ लिए तो ट्रेन से ही कॉल आया कि नहीं कल या परसों दो दिन के बाद तुम टिकट ले लो, टी सीरीज से हमने बात कर ली है कि डुएट में इंदु सोनाली गाएगी, कोई और सिंगर गाती, लेकिन उन्होंने जहन में रखा कि एक नई लड़की है उसी से गवाया जाए। और मेरे लिए सौभाग्य देखिए कि मैं मुंबई गई और वहाँ पर मैं टी सीरीज गेस्ट हाउस में रहती थी, महीनों रह जाती थी। और वहाँ पे मैंने स्टार्टिंग मैंने जो एल्बम गाया, एक लेवल का जो रहा कंपनी टी सीरीज, और किसी का सौभाग्य नहीं हुआ कि पहले मुंबई में जाके गाए, सब दिल्ली तक सीमित थे। लेकिन मैं आनंद भैया के साथ मैंने डुएट गाया, भजन गाया मैंने, लोकगीत भी गाया, पूर्वी मैंने गाया। लेकिन कहीं न कहीं मैं जब महीनों रहती थी तो मैंने कहा ना कि मेरा एक अलग माता रानी ने स्थान बनाया था कि उसको इसी तरह से करते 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 उसको अलग ट्रैक पे पहुंचाना है, जो मुझे बिल्कुल नहीं पता था। महीनों दिन रहती थी, कभी शो हुआ तो मैं वापस आके शो करके चली जाती थी। उसी बीच में कोई डमी अगर फिल्म के लिए, शूटिंग के लिए इमीडिएटली कि भाई जल्दी में शूटिंग करना है, कोई सिंगर अवेलेबल नहीं है, मैं गेस्ट हाउस में रहती थी। आनंद भैया, आनंद मोहन पांडे बोलते थे एक लड़की है गेस्ट हाउस में और उसको बुलवाइए, हम लोग बुलवाते हैं फ़ोन करके, उसी से डमी गवा लीजिए, शूटिंग हो जाएगी, बाद में जिससे आपको गवाना हो। लेकिन ये लक कि मैंने पहली बार गाया था मुझे लगता है, पंडित जी बताए ना बियाह कब होई, उसमें एक गाना था अ, ए हो मोरे राजा बहिया में आजा, मजा लेला बस सट के पंजरिया नजरिया हमसे लड़ाला हो, नजरिया हमसे लड़ाला। मोहन जी प्रसाद की फ़िल्म थी, जो उन्होंने बहुत सारी घर संसार, घर परिवार, बहुत सारे फ़िल्म उन्होंने बनाया था। तो वो उन्होंने पंडित जी बताए ना बियाह कब होई का प्रोड्यूस किया था। वो उदास बैठे थे, यार कोई सिंगर है नहीं, शूटिंग कैसे होगी? और मैं आई थी रात साढ़े ग्यारह बजे और मैंने ये गाना गाया था और यहाँ से तो मैं मंच के पटना से गई ही थी। तो वहाँ पे मैंने डीटी वॉइस गाया, जो अब तक मेरा सफ़र जारी है, वो डीटी वॉइस गाने का जो चलन है, मुंबई में मैंने स्टार्ट किया भोजपुरी में। और मैंने गाया तो मुझे लगता है 15 से 16 मिनट में मैंने गाने रिकॉर्ड कर लिए, मैंने गा लिया। तो मोहन जी प्रसाद जो अंकल अभी इस दुनिया में नहीं है, उन्होंने वो उठ के ऐसे बैठ गए, बोले अरे यार हो गया गाना? बोला हाँ हो गया, वो भी डीटी, विश्वास नहीं हो रहा, बस बस हो गया, ये वही फाइनल रहेगा, शूटिंग तो होगी बट यही आवाज़ चाहिए मुझे, जिससे मुझे गवाना था नहीं चाहिए मुझे। उसके बाद फिर वो गाना फ़िल्म में है अभी, आप सभी सुन भी सकते हैं।